दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके भी instagram ऐप में net nahi chal raha hai, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में सभी एप्लीकेशन सही से काम करिए, सभी एप्लीकेशन में नेट चल रहा है, लेकिन अगर आपके सिर्फ instagram एप्लीकेशन me net nahi chal raha hai तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, अगर आप भी जो है इस प्रॉब्लम से अगर आप परेशान हो और अगर आपकी मोबाइल में instagram me net nahi chal raha hai तो आज के इस वीडियो में आपको दो से तीन ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। तो सबसे पहले गाइस, आपको करना क्या, अगर आपके मोबाइल में इंटरनेट नहीं चल रहा है, यानी कि सिर्फ आपके instagram me net nahi chal raha hai, आपके बाकी अदर्स एप्लीकेशन में जो है नेट चल रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले गाइस, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल की सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको जो है ऐप्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ऐप मैनेजमेंट, एप्लीकेशन मैनेजमेंट मैनेजर या फिर गाइस आपको ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, क्योंकि गाइस हर एक मोबाइल में अलग-अलग सेटिंग्स रहती है, तो इनमें से कोई भी ऑप्शन शो कराए तो आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक instagram एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर आपको ये शो नहीं करा है तो सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ से गाइस आप instagram एप्लीकेशन को सर्च भी कर सकते हो। उसके बाद instagram पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक डेटा डाटा यूजेस का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल डेटा, वाईफाई और बैकग्राउंड डेटा का ऑप्शन यहाँ पर आपको शो करा है। तो अगर आपके मोबाइल में ये वाला ऑप्शन डिसेबल है, अगर आपके मोबाइल में जो है ये वाले ऑप्शन डिसेबल है तो आपको सिंपली इन ऑप्शन को इनेबल कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आपके मोबाइल में ये जो मोबाइल डेटा वाला ऑप्शन है डिसेबल है तो जिससे कि दोस्तों आपके instagram me net nahi चलेगा। तो यहाँ पर आपको मोबाइल डेटा वाले सेक्शन के आगे इस वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना है। इसके बाद अगर आप वाईफाई से नेट चला रहे हो तो अगर आपका वाईफाई वाला ऑप्शन बंद है तो आपको इसे ऑन कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है और यहाँ पर गाइस आपको एक फोर्स स्टॉप वाला भी ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको एक बार फोर्स स्टॉप पर क्लिक करने के बाद ओके पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ से आपको सिंपली बैक आ जाना है। इसके बाद आप अपने instagram को ओपन कर सकते हो, आपके instagram me net चल जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपके मोबाइल में instagram me net nahi chal raha hai तो आपको दूसरा तरीका भी आपको जो है बता लेता हूँ। तो इसके लिए गाइस आपको मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सिम कार्ड का ऑप्शन शो करेगा, SIM cards and mobile network वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और इसके बाद आपको जो है जिस भी सिम कार्ड से आप नेट चला रहे हो सिंपली आपको उस सिम कार्ड पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद सबसे ऊपर प्रेफर एल टी ई या फिर गाइस फोर जी का ऑप्शन शो करा है तो आपको उस ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। सबसे टॉप वाले ऑप्शन को आपको चूज़ करना है। तो फिलहाल मैं प्रेफर एल टी ई को चूज़ कर लेता हूँ।
इसके बाद दोस्तों यूज़ वॉल्टी वाले ऑप्शन को आपको इनेबल रखना है। इसके बाद यहाँ पर एक्सेस पॉइंट नेम वाले पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है, यहाँ पर आप देखते हो नीचे की ओर रीसेट का ऑप्शन शो करा है। सिंपली रीसेट पर क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ से आप एक्सेस पॉइंट को आपको रीसेट कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है और गाइज़ आपको इंस्टाग्राम को प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है और इसके बाद गाइज़ आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब गाइज़ आप अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर आपका नेट चलना स्टार्ट हो जाएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो इस तरीके से इंस्टाग्राम पर आप जो है इस तरीके की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। इन प्रोसेस को फॉलो करके आपकी जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कोई ना कोई तरीका आपके मोबाइल में ज़रूर काम करेगा। तो गाइज़ अगर आपके मोबाइल में इंस्टाग्राम नहीं चल रहा तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।